Welcome back guys, इस वीडियो में हम लोग discuss करेंगे कि pregnancy का first sonography आपको कौन से month और week पर करवाना चाहिए देखिए जो pregnancy के 9 month है उसमें आपकी जो first sonography है वो बहुत ही importance role play करती है साथ ही अगर आप सही टाइम पर सोनोग्राफी करवाते हो उससे आपको बारी-बारी सोनोग्राफी करवाने की जोरत नहीं बढ़ती नमबर टू अगर कोई abnormality होती है तो वो early stage में ही पता लग जाती है जिससे आप सही treatment ले सकते हो नमबर थ्री कभी कभी patient बहुत लेट सोनोग्राफी कराते हैं और उनको पता नहीं होता कि सोनोग्राफी सही समय पर करवाने से कुछ vitamins आपको start करने होते हैं ठीक है तो जितनी जल्दी आप start करोगे जो vitamins हैं वो आपकी pregnancy को support करेंगे ठीक है कुछ medicine स्टार्ट करनी होती है तो सही time पर अगर आप सोनोग्राफी करवाते हो तो सब कुछ normal हो जाता है तो इस वीडियो में हम लोग यही discuss करेंगे कि आपको first sonography कौन से समय पर करवानी चाहिए तो welcome back guys to passi champ challenge और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइस देखिए जो आपका first ultrasound है वो आपको जब भी आपकी period cycle की date मिस हो जाती है उसके 5 दिन के बाद आपको urine pregnancy test करना होता है जब भी आप test करोगे जब भी आप test card पर अपनी urine की drops डालोगे तो within two minute अगर आपको दो minute के अंदर अंदर second line show हो जाती है तो आप उसी दिन या उससे अगले दिन ultrasound sonographic करवा सकती हो sonographic कौन सी करानी है sonography आपको करानी है pelvic ultrasound for uterus tube ovary and gestational sac अब यहाँ पर कई लोगों को यह confusion हो रही होगी कि इतनी जल्दी sonography करवानी की जरूरत क्या है देखे जरूरत है कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको नोर्मल pregnancy नहीं होती है usually जो baby है वो बच्चेदानी के अंदर implant होता है जिसको इंट्रा यूटेराइन pregnancy बोलती है लेकिन कभी-कभी वीपरित परस्थितियों में बच्चा बच्चेदानी के अंदर इम्प्लांट ना होकर बच्चेदानी के बाहर implant होता है ट्यूब्स में implant हो जाएगा अंडेदानी मतलब overi में implant हो जाएगा या फिर पेट की cavity के अंदर implant हो जाता है जिसको eptopic pregnancy कहते हैं अगर आप दो मन्थ तीन मन्थ पर sonographic करवाते हो और बायचांस अगर अगर आपको eptopic pregnancy होती है तो उसमें operation करके ट्यूब को निकालना पड़ता है और अंडेदानी को निकालना पड़ता है फिर बिना ट्यूब बिना अंडेदानी के आपको आगे conceive करने में काफी problem होती है लेकिन अगर आप कम समय पर eptopic pregnancy को detect कर लेती हो जैसे मैंने आपको बताया कि 5 वे दिन आपको pregnancy टेस्ट करना है और उसके अगले दिन अगर आप ultrasound करवाती हो जो ultrasound मैंने आपको बताया उसमें आपको gestational sac अगर uterus के अंदर मिलता है intrauterine pregnancy होती है तो ये confirm हो जाता है कि आपको eptopic pregnancy नहीं है लेकिन अगर आपको eptopic pregnancy काफी कम समय पर detect हो जाती है इनी दिनों के आसपास में तो आपको दवाईयों के माध्यम से eptopic pregnancy को खतम करने का एक option मिल जाता है मतलब आपको surgery की requirement नहीं रहती है दूसरा ये की pregnancy की जो process होती है अप previous वीडियो को देखोगे तो आपको पता लगेगा कि आपको gestational sac, yoke sac, fetal polo और फिर finally बच्चे की heartbeat दिखती है तो जो आप ultrasound करवाओगे उसमें आपको अगर gestational sac uterus में ही दिख रहा है, intrauterine pregnancy है तो आपको अगर बच्चे की heartbeat नहीं दिखाई दी है तो उसमें आपको घबराने की जुरुत नहीं है ठीक है अगर आपकी pregnancy intrauterine है तो आपको folic acid 5mg, iron, calcium और protein powder स्टार्ट करना होता है और जो next ultrasound हम लोग वैसे तो 14 दिन के बाद बोलते हैं करवाने के लिए लेकिन मैं आपको यही advise करूँगा कि आपको जो next ultrasound है वो आपको 2 month, 60 में दिन करवाना होता है ठीक है 8 week पर बच्चे का जो भी structure है वो बनकर तियार हो जाता है और लग भग जो 9 week होते हैं, 60 दिन होते हैं इसके आसपास बच्चे का structure बन जाता है और बच्चे की heartbeat भी आ जाती है ठीक है इसके साथ जो 2 ultrasound है उनको जब आप compare करोगे तो उसमें आपको मिल जाती है EDD मतलब कि जो आपकी delivery date है वो आपको मिल जाती है इन दोनों ultrasound से आपको ये confirm हो जाता है कि आपको एक बच्चा है कि जुडवा बच्चे हैं तिगडी बच्चे हैं साथ ही 2 ultrasound की help से आपको आपके cervix में, अंडे दानी में, बच्चे दानी में, tubes में अगर किसी परकार की gant है, polyp है, कोई पानी वाली रसोली है वो आपको easily द पता नहीं होती है, वो इन दो ultrasound से confirm हो जाती है, तो बहुत important role play करती हैं अगर आप ये दो ultrasound करवा लेते हो, लेकिन by chance अगर आपको heartbit नहीं दिखाई देती है, साथ में दिन, तो भी आपको घवराने की जोड़त नहीं है, उसी दिन, जिस दिन आप साथ में दिन ultrasound करवाने जाओगे, उसी दिन आपको एक blood test करवाना होता है, serum beta SCG करके, और फिर 72 hours का एक gap रखके, दुबारा से आपको beta SCG blood test करवाना होता है, अगर इसकी value double हो जाती है, तो आपको दुबारा ultrasound करवाना होता है, लेकिन अगर value double नहीं होती, थोड़ी सी value decrease हुई है, या फिर increase हुई है, तो आपको eptopic pregnancy या फिर कोई other issues हो सकती है, same condition उन लोगों के लिए बहुत important role play करती है, जिनको pregnancy बहुत मुश्किल से, बहुत सारा treatment लेने के कारण हुई है, कई लोगों ने IUI या फिर IVF करवाया है, उन लोगों के लिए उनके डोक्टर यही advise करती है कि आपको beta-ACG blood test करवाना होता है, और जो beta-ACG blood test है, उसकी जो value है, जब वो 1500 से 2000 मिली international unit तक पहुँच जाती है, तो आपको transvaginal ultrasound करवाना होता है, और अगर आप transvaginal ultrasound नहीं करवाना च तो beta-ACG की value जब 4500 से 6000 के बीच में पहुँच जाए, तो आपको abdomen ultrasound करवाना होता है, मतलब sonography करवानी होती है, ठीक है, तो आशा करता हूँ कि आपका doubt clear हो गया होगा कि आपको pregnancy के time period पर ultrasound कब करवाना होता है, तो guys मुझे दीज़े इजादत यहां तक सुनने के लिए आपक बहुत interesting topic के साथ, तब तक के लिए, stay healthy, stay fit, thanks for watching this video.